जय जैन बंधुओं, आज आपका पारस टीवी सफलता के 10 वर्ष पूरे कर रहा है। जी हाँ, एक दशक। कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा है ना? हमें भी बहुत अच्छा लग रहा है। आपके प्यार और सहयोग से हम जो 10 सालों से आपके लिए कार्यक्रम पेश कर रहे हैं, आप उन्हें स्वीकार कर रहे हैं, धर्म लाभ ले रहे हैं। आप जो फीडबैक हमें देते हैं वही हमारी ताकत है। जब आप मिलते हैं, कहते हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं, ऐसे ही करते चलो, धर्म को जन जन तक पहुंचाते रहो, तो ऐसा लगता है कि हमारी मेहनत सफल हो गई। अच्छा, मुझे बताइए, पसंद और आवश्यकता में कुछ अंतर है या नहीं? पारस हमारी केवल पसंद ही नहीं है, अपितु हमारी दैनिक चर्या की आवश्यकता है। जैनियों की आदत बन चुका है Paras Channel. ठीक कह रहा हूं ना मैं? आपका अपना पारस टीवी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि पारस से आपको धर्म मिलता है और वो भी ज्ञान के साथ। जी हाँ, ज्ञान भी और धर्म के साथ। जहाँ देव दर्शन में जिनाभिषेक तो है, तो संतों की वाणी, आगम की व्याख्या के लिए Gyanshala भी है। और तो और, अगर उसके बाद भी अगर कोई शंका प्रश्न मन में है तो उसके निवारण हेतु शंका समाधान भी आपके पारस टीवी पर ही है। आज बंधुओं, आजकल का समय क्या है? टीआरपी का। लगातार 10 साल तक टीआरपी मेंटेन करना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। 10 वर्ष पूरा करने का मतलब अरिहंत भगवान की बहुत बड़ी कृपा है, साधु संतों का आशीर्वाद है। सबसे बड़ी बात हमारी टीम का योगदान है, चाहे वो हमारा टेक्निकल स्टाफ हो या फील्ड स्टाफ, कमर्शियल स्टाफ हो या एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ, सभी का पारस टीवी की सफलता में बहुत बड़ा योगदान है। हम सभी मैनेजमेंट के लोग व डायरेक्टर्स पिछले 10 वर्ष से एक परिवार की तरह काम कर रहे हैं और हम सभी इसी बृहद पारस परिवार का एक अभिनंग बन रहे हैं। We are working at as a extended Paras परिवार। हम Paras Channel नहीं, हम एक पारस परिवार के अंग हैं। बंधुओं, पारस महज एक चैनल ही नहीं, बल्कि धर्म प्रभावना व जैन एकता का सभी पंथवादों से दूर एक अप्रितम रथ है, जो जैन धर्म की यशोगाथा फैलाता रहेगा, फैलाता रहेगा, फैलाता रहेगा। हम आगे भी आपके लिए इसी तरह के धार्मिक, मनोरंजक और ज्ञानवर्धक कार्यक्रम लेकर आते रहेंगे। आप सभी को मैं राजेश जैन अपने सभी साथियों सहित पारस परिवार की ओर से आपका हार्दिक आभार व्यक्त करता हूं। जय जिनेंद्र।